anshu ka pakwan में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप लोगों के साथ मोमो की recipe share कर रही हूँ, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। recipe अगर पसंद आए तो मेरे इस channel को subscribe ज़रूर से ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों के पास जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आज मोमो बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने Maida ले लिया है। इस कप से मैंने 1 कप Maida ले लिया है मेज़र करके। तो Maida ले लिया और अब मैं इसमें नमक डाल दूँगी। तो मैंने नमक डाल दिया और 1 चम्मच मैंने यहाँ पे तेल डाल दिया है। जो भी ऑयल आप खाते हैं वही डालिएगा। और इस तरह से हमें मिक्स कर लेना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसका डो तैयार करना है। तो डो को ज़्यादा गीला नहीं करना, डो को सख्त ही रखना है। तो इस तरह से मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका डो तैयार कर ली हूँ। तो मोमो तो आप सभी को पता है कि बच्चे बड़े सभी को बहुत ही पसंद आती है। तो घर पे क्यों ना हम मोमो बनाएं, बाहर वाले जो हम खाते हैं वो कैसे बनाते हैं, किस तरह से बनाते हैं। इससे अच्छा है कि आप ज़्यादा से ज़्यादा कोशिश करें बच्चों को घर पे ही खिलाएं। अब मैं आटा को ढककर रेस्ट पे छोड़ दी हूँ और यहाँ मोमो की फीलिंग तैयार कर ली हूँ, जिसमें मैंने ढेर सारी सब्जियाँ कट करके डाल दी है, जैसे paneer हो गया, गाजर हो गया, शिमला मिर्च हो गया और लहसुन तो ज़रूरी ही है। सभी को मैंने धोकर काट लिया है। अब मैं यहाँ पे कढ़ाई में 1 चम्मच तेल डाल दी हूँ। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें मैंने सब्जी को डाल दिया है और अब नमक डाल दिया है और इसे अच्छे से हमें मिक्स कर लेना है। मीडियम टू लो फ्लेम पे 1 से 2 मिनट हमें भूनना है। इसे क्रंची ही रखना है, सब्जी को ज़्यादा नहीं पकाना। तो मोमो की सब्जी कच्ची ही रहती है, ज़्यादा पकी हुई नहीं होती है। अब मैं इसमें लाल मिर्च पाउडर यूज़ की हूँ, तो लाल मिर्च तीखा कम या ज़्यादा आप खाते हैं उस तरह कर लीजिएगा। अब मैं इसे निकाल ली हूँ और इसे मैं साइड में रख दूँगी ठंडा होने के लिए। तो देखिए अब मैं फिर उसी कढ़ाई में 1 कप पानी डाल ली हूँ और अब कटे हुए टमाटर और यहाँ पे लाल मिर्च डाल ली हूँ और 5-10 लहसुन की कलियाँ डाल दी हूँ और इसे मैं देखिए उबाल ली हूँ। अब मैं इसकी chutney बनाऊँगी। तो जब ये ठंडा हो जाए तो मैं मिक्सर जार में डालकर इसका पेस्ट बना लूँगी। देखिए नमक डाल देना है और थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर डालना है। तो मोमो की chutney तो तीखी ही होती है। देखिए अब मैं इसे पीस ली हूँ। कितनी अच्छी तरह से ये परफेक्ट chutney बन करके तैयार हो गई है, तीखी वाली मोमो की स्पाइसी chutney. तो कैसी लगी देखते रहिएगा वीडियो को एंड तक फ्रेंड्स। तो अब मैं यहाँ पे दिखाऊंगी आटा। अब रेस्ट से मैं दिखा रही हूँ, आटा बिल्कुल ही परफेक्ट हो चुका है। अब छोटी-छोटी लोई लेकर के हमें इस तरह से इसे गोल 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 करके छोटी-छोटी लोई को अब पूड़ी की तरह छोटी सी हमें बेल लेनी है। जैसे मोमो का साइज़ होता है ना, उस तरह का हमें बेलना है। तो देखिए बीच से इसे पतला ना करें, अगर बीच से आप पतला कर देंगे तो इसमें फीलिंग जो आप डालेंगे वो नीचे से फट जाएगी। साइड से हमें पतला करना है। देखिए 1 चम्मच मैं इसमें मोमो की फीलिंग डाल दूंगी और इस तरह से देखिए इस तरह से डालकर हमें साइड से पानी लगाकर और अब मैं इसे इस तरह से चिपका कर इसकी प्लेट बना लूँगी। जिस भी डिज़ाइन का आप बनाना चाहते हैं उस डिज़ाइन का आप इसके शेप बना सकते हैं, मोदक के जैसे भी बना सकते हैं। फिर आपको जिस भी तरह की डिज़ाइन आती है, देखिए मैं इस तरह का एक शेप बना ली हूँ। अब मैं दूसरा शेप बनाकर आपको दिखाऊंगी। तो इस तरह से मैं इसमें भी पानी लगा करके और इसकी सलबटे इस तरह से बना ली, प्लेट बनाकर। देखिए अब ये मैं दूसरी डिज़ाइन बना ली। तो मैं इस तरह से दो तीन तरह के डिज़ाइन बना ली हूँ। अब देखिए, आप देख सकते हैं यहाँ पे कितनी अच्छी तरह से बनकर तैयार हो गई। अब मैं इसे ग्रीस कर लूँगी। मैंने यहाँ पे स्टैंड में पानी रख दिया था, गर्म हो गया है पानी। अब ग्रीस करके और उसके ऊपर से हमें ये मोमोज़ को रखना है और अब इसे ढक देना है दस मिनट के लिए। देखिए अब मैं ढक्कन हटा कर दिखा रही हूँ, मोमो अच्छी तरह से पक चुकी है। अब आपको पता कैसे चलेगा कि मोमो पक चुकी है? देखिए बिल्कुल ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। देखिए चटनी के साथ मोमो बनाइए और खाइए, बच्चों को खिलाइए, अपने भी खाइए और अपने फ्रेंड्स को भी खिलाइए। तो आप सभी को मेरी recipe कैसी लगती है, अच्छी लगती है तो like ज़रूर कर दीजिएगा। Thanks for watching.